Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 4 जनवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article draft national air sport policy के बारे में है। काइंड ऑफ पॉलिसी है जिसे अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा रिलीज किया गया है। पब्लिक ओपिनियन मांगा गया है, आप बताइए ये पॉलिसी आपको अच्छी लग रही है अथवा नहीं। ये ड्राफ्ट नेशनल एयर स्पोर्ट जो पॉलिसी है, इसके तहत ऐसे जो भी एंटिटीज़ हैं जो या तो एयर स्पोर्ट के संबंध में सर्विसेज देते हैं या फिर इक्विपमेंट प्रोवाइड करवाते हैं, उन्हें खुद को रजिस्टर करना होगा। अगर नहीं करेंगे तो पेनल्टी लगेगी। कुछ और भी प्रावधान हैं, जैसे इसमें एक टू टीयर Governance को तैयार किया जाएगा जिसमें नेशनल लेवल पे होगा air sports federation of India. I repeat, national level पे होगा air sports federation of India. इसे अब से मैं ASFI कहूंगा और आप समझ जाइएगा कि मैं air sports federation of India की बात कर रहा हूं। इसके अंडर में कई सारे एसोसिएशंस होंगे जो air sports of air sports federation of India के प्रति ही रिस्पॉन्सिबल होंगे। ASFI के बारे में बताता हूं। ASFI एक ऑटोनॉमस बॉडी होगी, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत काम करेगी। ये India को फेडरेशन एरोनॉटिक इंटरनेशनल आई पर भी जाकर भी रिप्रेजेंट करेंगे, जो कि स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर्ड है और ग्लोबल लेवल पे जो एयर स्पोर्ट्स हैं उन्हें कंडक्ट करवाता है। और भी जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स हैं एयर स्पोर्ट्स के, वहां पर भी India को रिप्रेजेंट करने का काम जो है वो ASFI के पास ही होगा। फंक्शन ये होगा इनका कि ये प्रॉपर Governance प्रोवाइड करवाएंगे सभी प्रकार के एयर स्पोर्ट्स को, जैसे कि regulation, certification, competition, award, penalty, ये क्या होगी यही डिसाइड करेंगे। सभी प्रकार के एयर स्पोर्ट एसोसिएशन के लिए रूल्स एंड फंक्शंस डिसाइड करने का काम भी ASFI के पास होगा, ताकि जो इक्विपमेंट हैं उनका सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बढ़िया हो, अच्छा इंफ्रा हो, पर्सनल की अच्छी ट्रेनिंग हो जो एयर स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं, और अगर कोई सही तरीके से काम ना करे तो डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाए। सभी प्रकार की एक्टिविटीज़ को जो एयर स्पोर्ट्स से रिलेटेड है उन्हें कवर किया गया है, like aerobatics, aero modelling, amateur built experimental aircraft, ballooning, drones, gliding, hang gliding, paragliding, micro lightning, paramotoring, sky diving, vintage aircraft सभी इसका हिस्सा बन जाएंगे। कोई भी एंटिटी जो इन सर्विसेज में इन्वॉल्व है उन्हें खुद को रजिस्टर करना होगा और अगर वो प्रावधानों को फॉलो नहीं करते तो उन्हें मिलेगी पेनल्टी। India का जो एयर स्पेस है उसे तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा, रेड, येलो और ग्रीन जोन। रेड जोन में किसी भी प्रकार की एयर एक्टिविटी के पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की अनुमति चाहिए होगी। ऑब्वियसली ये ऐसा जोन हो सकता है जहां पर एयरक्राफ्ट्स या फिर जो प्लेन्स हैं वो उड़ते हों। अगर वहां पे कोई एयर स्पोर्ट हो रहा है तो एयर एक्सीडेंट का खतरा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, इसीलिए ऐसी एक्टिविटीज को रेगुलेट करने की बात की जा रही है। फर्दर India में कुछ स्पोर्ट्स अट्रैक्शन वाली लोकेशंस हैं, जैसे कि बीर बिलिंग हिमाचल प्रदेश में, गंगटोक सिक्किम में, हदपसर महाराष्ट्र में। अगर मैं इसे गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं तो जो भी महाराष्ट्र का हो वो मुझे करेक्ट करे। केरला में वगामोन, इन्हें कंट्रोल जोन बनाएंगे। यहाँ पे ये एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं, तो वहाँ पर कोई एक्सीडेंट ना हो, सेफ्टी अच्छी रहे, इसीलिए इन रीजन्स को कंट्रोल किया जाएगा। ठीक है, चलिए हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पढ़े भारत कैंपेन के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने 100 डेज रीडिंग कैंपेन लॉन्च किया है। ये 1 जनवरी से 10 अप्रैल तक चलेगा। फर्दर इसके जरिए लर्निंग लेवल को इंप्रूव करने की कोशिश की जाएगी क्रिएटिविटी के माध्यम से, क्रिटिकल थिंकिंग के माध्यम से, ताकि बच्चों की वोकेबलरी भी इन्हेंस हो और वो खुद को अच्छे से एक्सप्रेस कर सकें, वर्बली भी और राइटिंग में भी। उन्हें एक रियल लाइफ सिचुएशन में इस तरीके से रखा जाएगा कि वो उनके लिए कंफर्टेबल हो जाए। जो कैंपेन है उसमें बाल वाटिका से लेकर ग्रेड 8 यानी कि 8वीं कक्षा तक के बच्चों को शामिल किया जाएगा। पार्टिसिपेंट सभी स्टेक होल्डर्स हो सकते हैं, बच्चे तो ऑब्वियसली रहेंगे, teachers, parents, community members, educational administrators सभी इसका पार्ट होंगे। वन एक्टिविटी पर वीक पर ग्रुप, ऐसा प्रावधान किया जाएगा। बच्चों के लिए एक ऐसा इंजॉयबल सिचुएशन क्रिएट करेंगे जहां पर वो आसानी से मजे में यानी कि इंजॉयमेंट के साथ पढ़ सकें, पढ़ने में उन्हें मजा आए। इस तरीके की क्रिएटिविटी जनरेट की जाएगी। जैसे यहां पे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, जो जब मैं स्कूल में पढ़ा करता था तो वहां हुआ करता था। मेरे स्कूल में जो मेरे टीचर होते थे वो क्या करते थे कि गर्ल्स एंड बॉयज का ग्रुप तैयार कर देते थे, जिसमें इक्वल नंबर ऑफ बॉयज या फिर इक्वल नंबर ऑफ गर्ल्स हों। और उसके बाद एक रीडिंग कंपटीशन होता था। कोई भी एक बुक उठा ली जाती थी, साइंस की, इंग्लिश की, हिंदी की या फिर संस्कृत की। उसके बाद बॉयज़ के ग्रुप को कहा जाता था कि वो पढ़ें। बॉयज़ के ग्रुप में एक बच्चा, एक स्टूडेंट खड़ा होकर उस किताब को पढ़ता था। अगर उसने किसी भी लाइन पे मिसस्पेल किया या गलती की तो उसे बिठा दिया जाएगा, फिर अगला लड़का पढ़ेगा। ऐसे ही करके सभी लड़के बारी बारी से उस किताब को पढ़ेंगे और गलती करने पे बिठा दिए जाएंगे। उसके बाद उनकी लाइंस, जितनी लाइंस उन्होंने पढ़ी हैं उन्हें काउंट कर लिया जाएगा। सपोज करिए सारे बॉयज ने मिलकर 100 लाइंस को पढ़ा है, अब नंबर गर्ल्स का आएगा। उनके ग्रुप में सभी लोग बारी बारी से इसी किताब को आगे या उसी जो पढ़ लिया गया है उसके आगे की चीज़ों को पढ़ेंगे और उनके जो पढ़ी हुई लाइन्स है उन्हें काउंट किया जाएगा। जिसने ज़्यादा लाइन्स को पढ़ा है उन्हें विनर डिक्लेयर किया जाएगा। तो इसमें जो स्टूडेंट्स होते थे वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते थे, बहुत एंथुसियास्टिक होते थे कि उनका ग्रुप जीतता है कि हारता है। लोग बड़ी मेहनत से पढ़ते थे, पूरी कोशिश करते थे कि वो मिसस्पेल ना करें या गलतियां ना करें। इस प्रकार की एक्टिविटीज से डेफिनेटली जो भी बच्चे थे जो अच्छी तरीके से पढ़ नहीं पाते थे उनमें इंप्रूवमेंट हुआ। तो ऐसे इनोवेटिव एक्टिविटीज का इस्तेमाल करके बच्चों को पढ़ना सिखाया जा सकता है। इंडियन लैंग्वेजेस पर भी फोकस किया जा सकता है। मदर टंग में भी वो अच्छी तरीके से पढ़ सकें, उसे भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है। सिग्निफिकेंस ये है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 का जो कैंपेन है उसी के तहत जो भी रीजनल लैंग्वेजेस हैं, ट्राइबल लैंग्वेजेस हैं, मदर टंग है, उनमें बच्चे अच्छी तरीके से किताबों को पढ़ सके, उसके लिए ये कोशिश की जा रही है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फिम्ब्रिस्टाइलिस सुनीली और नियानोटिस प्रभुई के बारे में है। अच्छा, यहाँ पे सुनीली और प्रभुई कुछ इंडियन जैसा लग रहा है ना, एक्चुअली में ये नाम ही है, आपको समझ में आ जाएगा। अभी एक्चुअली में दो नए प्लांट स्पीसीज को रिपोर्ट किया गया है वेस्टर्न घाट के रीजन से, एक तिरुवनंतपुरम से और दूसरा वायनाड डिस्ट्रिक्ट से। देखिए, ये जो पहला वाला है फिम्ब्रिस्टाइलिस सुनीली, ये सी एन सुनील जी हैं जो कि रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, रिसर्च गाइड रहे हैं बॉटनी के एस एन एम कॉलेज में, एक प्लांट टेक्सोनॉमिस्ट रहे हैं, उन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया है। तो उनका नाम सुनील था तो इसके आगे सुनीली जोड़ दिया गया। फर्दर ये पेरिनियल प्लांट है, साल भर उगता है, एक फैमिली से बिलोंग, बिलोंग करता है, साइपरेसी फैमिली वगैरह यूपीएससी खैर पूछती नहीं है। 20 टू 59 सेंटीमीटर लंबा हो सकता है। इसे वेस्टर्न घाट में 1100 मीटर की ऊंचाई पे पाया गया है। इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनका जो जीनस है या जो इनकी फैमिली है उसके जो भी ये, अ, ग्रास हैं उन्हें डेटा डिफिशियंट कैटेगराइज किया गया है। हम नियानोटिस प्रभुई की बात करते हैं, इसे के एम प्रभु कुमार जी के नाम पर नाम दिया गया है। ये एक, अ, रिसर्च रहे हैं, रिसर्चर रहे हैं फ्लावरिंग प्लांट को लेकर वेस्टर्न घाट के रीजन में, उन्हें ही रिकॉग्नाइज किया गया है। जो चेम्ब्रा पीक है वेनाद ग्रासलैंड के रीजन में, वहीं पर इसे डिस्कवर किया गया। फैमिली रूबिएसियाई से बिलोंग करता है, 70 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। इसमें कई सारे फ्लावर्स होते हैं जो पेल पिंक कलर के होते हैं, ठीक है, इसके जो पीटल्स यानी कि पत्ते होते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल रानी वेलु नकियार जी के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने उन्हें उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे याद किया। ये शिवगंगा स्टेट की क्वीन रही थी रानी वेलु नकियार जी, जो सदर्न इंडिया में लोकेशन है। उस समय बाद में ये ब्रिटिशर्स की मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा बन गया था। ये रानी रही 1780 से 1790 के बीच में। 1773 में ब्रिटिशर्स ने शिवगंगा स्टेट पर हमला किया और जो वहां के राजा थे उनको मार दिया। तो जो उनकी विधवा पत्नी थी वेलु नकियार जी, वो हैदर अली की शरण में जाती हैं प्रोटेक्शन के पर्पज से। बाद में वो एक आर्मी तैयार करती हैं और हैदर अली जी के साथ मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ती हैं। तमिलियंस उन्हें प्यार से वीरा मंगई भी पुकारते हैं, इसका मतलब ब्रेव वुमेन। इस पीरियड के दौरान उन्होंने अलायंस किया हैदर अली जी के साथ और अंग्रेजों के खिलाफ कैंपेन किया 1780 में, जो सेकेंड एंग्लो मैसूर वॉर था उसके दौरान। उनके पास कई सारी स्किल्स थी, जैसे वेपन्स का इस्तेमाल करना, मार्शल आर्ट में वो वेलारी या सिलंबम जो लकड़ी होती है बांस, उसके जरिए काफ़ी अच्छी तरीके से सेल्फ डिफेंस करने में कैपेबल थी। हॉर्स राइडिंग, आर्करी भी, आर्चरी भी उन्हें बहुत अच्छी आती थी। कई सारी लैंग्वेजेस उन्हें आती थी लाइक फ्रेंच, इंग्लिश और उर्दू। ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में जो उन्होंने वॉर लड़ा था हैदर अली जी के साथ मिलकर, उसमें उन्हें जीत भी हासिल हुई थी। हमारा next article solid state batteries के बारे में है। जो शेयर होल्डर्स हैं California based quantum scape corp, एक बैटरी स्टार्टअप है जो कि सॉलिड स्टेट बैटरीज बनाता है। उन्होंने अभी हाल ही में अपना सीईओ बनाया है जगदीप सिंह जी को।
एक multi billion dollar pay package पे। इसी संबंध में ये सॉलिड स्टेट बैटरी और ये कंपनी न्यूज़ में आई। सॉलिड स्टेट बैटरी की बात करते हैं। वर्तमान में जो हम बैटरी इस्तेमाल करते हैं वो लिथियम आयन बैटरीज होती हैं या फिर लिथियम पॉलीमर बैटरीज होती हैं। जो लिथियम आयन बैटरीज होती हैं इसमें एक्चुअली में हम लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट का इस्तेमाल करते हैं। लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट एक तो कम परफॉर्मेंस देता है, दूसरा अगर ये लीकेज हुआ तो चूंकि ये बर्न हो सकता है, फ्लेमेबल है, तो एक्सीडेंट का खतरा भी होता है, कई बार आग वगैरह भी लग जाती है। लेकिन जो सॉलिड स्टेट बैटरीज होती हैं इनका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा होता है और ये कंपेरेटिवली सेफ भी होती हैं। इसको लेकर कई तरीके की कंपनीज हैं वर्क कर रही हैं ताकि बैटरी परफॉर्मेंस को बेहतर किया जा सके। यहाँ पर जो पॉलीमर सेपरेटर्स होते हैं या फिर जो लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट सेपरेटर्स होते हैं उनकी जगह पर सॉलिड स्टेट सेपरेटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। कई सारे इसके फायदे होते हैं, जैसे कि इनकी एनर्जी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ये कम समय में चार्ज हो जाते हैं। हम बात कर रहे हैं सॉलिड स्टेट बैटरीज की। ये ज़्यादा चार्जिंग साइकिल अवेल करते हैं, मतलब आप इन्हें कई दफ़ा चार्ज कर सकते हैं, तो इन बैटरीज की लाइफ भी लंबी होती है और ये सेफ्टी भी इंश्योर करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने बॉलीवुड की एक बहुत ही फेमस साइंस फिक्शन मूवी जुड़वा जरूर देखी होगी और इसके बाद इसी को कॉपी करके एक और बहुत ही बढ़िया साइंस फिक्शन मूवी जुड़वा टू बनाई गई। अब आपको लग रहा होगा कि आज सर जी पगला गए हैं, जुड़वा टू और जुड़वा कैसे साइंस फिक्शन मूवी हो गई। आपको समझ में आ जाएगा कि जुड़वा या जुड़वा टू साइंस फिक्शन मूवी क्यों है और कैसे हैं और मैं ऐसा कह क्यों रहा हूं। चलिए इस कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखिएगा कि हमने अभी बात की है जुड़वा या जुड़वा टू के बारे में और अब चलते हैं अपने आर्टिकल के ऊपर। हम बात करने वाले हैं क्वांटम इंटेंगलमेंट के बारे में। साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में for the first time quantum entangled animal पहला डिफाइन कर लिया है टार्डिग्रेड को। टार्डिग्रेड के बारे में जानते हैं, हमने पहले भी कई दफा इसके बारे में पढ़ा है। इसे फ्रीज किया गया, जमा दिया गया और फिर इसको पार्टिसिपेंट बनाया गया क्वांटम इंटेंगलमेंट एक्सपेरिमेंट में। टार्डिग्रेड को वाटर बियर भी कहा जाता है, क्योंकि इनका शेप बिल्कुल भालू की तरह होता है। अगर आप देखोगे तो इनके पैर भी होते हैं बिल्कुल भालू के जैसे, पंजे होते हैं छोटे-छोटे। ये बहुत छोटे होते हैं, दिखते नहीं हैं, हर जगह मिलते हैं। हमारे घर की नाली में भी होंगे, एवरेस्ट की ऊंचाई पे भी हो सकते हैं, समंदर की गहराई में भी हो सकते हैं। माइक्रोस्कोपिक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये। इसे 1773 में डिस्कवर किया गया था German zoologist Johann August Ephraim Goeze ji के द्वारा। इसे लिटिल वाटर बियर उन्होंने डब किया था, छोटा सा पानी में रहने वाला भालू। फर्दर जो टार्डिग्रेड्स होते हैं वो हर जगह मिलते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, आर्कटिक से लेकर अंटार्कटिक तक, गहराई से लेकर ऊंचाई तक, हर जगह। ये एक्सट्रीम कंडीशंस में सर्वाइव कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बियर कर सकते हैं, हाई भी और लो भी, प्रेशर भी बहुत ज़्यादा सह सकते हैं। ये एक, जब इन्हें खाना वगैरह नहीं मिलता तो ये क्रिप्टोबायोसिस की सिचुएशन में चले जाते हैं, जिसे आप एनाबायोसिस भी बोल सकते हैं, जहां पे ये अपनी सारी लाइफ एक्टिविटीज को सस्पेंड कर देते हैं। ये 36 साल तक बिना कुछ खाए पिए रह सकते हैं और जब इन्हें लगेगा कि कुछ मिल रहा है तो ये अपनी बॉडी एक्टिविटीज को बढ़ा देंगे। इन्हें आउटर स्पेस में भी ले जाया गया और वहां पर भी ये सर्वाइव कर गए। तो कुल मिला के आप इसे अमर जीव कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
ये तो मामला ठीक है, टार्डिग्रेड आपने बता दिया। ये भला क्वांटम इंटेंगलमेंट क्या होता है? देखिए, क्वांटम इंटेंगलमेंट एक ऐसी स्थिति होती है, यहां पे समझिए, एक ऐसा फिजिकल फिनोमेना है जहां पर जब हम ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स को या दो पार्टिकल्स को आपस में इतना नजदीक लेकर आए कि वो आपस में इंटरैक्ट कर सकें। जब दो पार्टिकल्स आपस में इंटरैक्ट करते हैं, यहां पे बात की जा रही है स्पेशियल प्रॉक्सिमिटी की। स्पेशियल का मतलब होता है लोकेशन बेस्ड, मतलब आप उन्हें इतना नजदीक लेकर आते हैं कि वो एक दूसरे के साथ क्वांटम स्टेट में जुड़ जाते हैं। मतलब दो पार्टिकल्स नजदीक आए, आप इन पार्टिकल्स में कोई सब एटॉमिक पार्टिकल हो सकता है या फिर आप जो लाइट के फोटॉन्स होते हैं उन्हें भी ले सकते हैं, तो वो आपस में एक क्वांटम रेडिएशन के माध्यम से जुड़ जाते हैं। एक बार दो पार्टिकल्स क्वांटम रेडिएशन के माध्यम से जुड़ गए, उसके बाद आप इन्हें कितनी ही दूरी पर रख दें, जब एक क्वांटम पार्टिकल में या क्वांटम बिट में, जैसे जिन पार्टिकल्स को हम ले रहे हैं इन्हें क्वांटम बिट भी कहा जा सकता है और शॉर्ट में इन्हें कहा जाता है क्यूबिट। क्यूबिट का मतलब होता है क्वांटम बिट। अगर इसमें कोई हरकत होगी तो बिल्कुल बिल्कुल इसकी ऑपोजिट हरकत इसके दूसरे क्वांटम पार्टिकल में होगी, चाहे आप इसे यूनिवर्स के दूसरे छोर पे ही लेकर क्यों ना चले जाएं। और ये जो हरकत होती है इसमें कुछ ऐसा लगता है जैसे इस पार्टिकल ने, सपोज करिए कि यहां से मिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स या बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर आपने इस पार्टिकल को उठा के ले जाके रख दिया, यहां पे जो भी हरकत होगी उसकी बिल्कुल अपोजिट हरकत इस पार्टिकल में बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर होगी। अब ये हरकत इतनी तेज होगी कि बिल्कुल इंस्टेंट हो जाएगी। आइंस्टीन इस बात से बड़े परेशान थे क्योंकि आइंस्टीन ने बोल रखा था कि किसी भी चीज की जो स्पीड है वो लाइट की स्पीड से ज्यादा नहीं हो सकती, जबकि यहां पे जो क्वांटम पार्टिकल्स थे वो इंफॉर्मेशन का अगर एक्सचेंज कर रहे हैं, लाइक यहां पे अगर कोई हरकत हो रही है और यही हरकत यूनिवर्स के दूसरे छोर पे बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर हो, तुरंत हो जा रही है, मतलब जो इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज हुआ है ये लाइट्स की स्पीड से कई गुना तेज हुआ है। तो ये आइंस्टीन को समझ में नहीं आया था। आइंस्टीन के हिसाब से तो लाइट की स्पीड सबसे तेज है और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन का एक्सचेंज है वो उससे कई गुना ज्यादा तेजी से हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई ये फोर्स सही नहीं है। उन्होंने इसको गलत साबित करने की भी कोशिश की कि ऐसा कुछ होता नहीं है, बट ऐसा हो नहीं पाया। मतलब ये एक ऐसा फील्ड है रिसर्च का जिसपे अभी भी बात चल रही है। समझ में आ रहा है क्या कि मैंने जुड़वा टू की बात क्यों की थी? बिकॉज यहाँ पे जब इनको कोई थप्पड़ मारता था तो इन्हें दर्द होने लगता था, या सिमिलरली जुड़वा में भी ऐसा ही हुआ था। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जुड़वा टू में जो दो कैरेक्टर्स थे ये आपस में क्वांटम इंटेंगलमेंट से जुड़े हुए थे। मतलब एक व्यक्ति के ऊपर कोई भी अगर मोशन हो रहा है तो इसका प्रभाव दूसरे पे भी देखने को मिलता था, and that is quantum entanglement, जहां पर दो पार्टिकल्स आपस में जुड़ जाते हैं। लेकिन समझने वाली बात यह है, मैं इसीलिए कह रहा था कि जुड़वा टू जो है वो बॉलीवुड की बहुत ही high profile science fiction movie है, बिकॉज क्वांटम इंटेंगलमेंट अभी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में नहीं देखा गया। ये क्वांटम इंटेंगलमेंट अभी तक या तो केवल जो क्वांटम पार्टिकल्स हैं उनमें देखा गया, या फिर जो सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें देखा गया। पहली बार मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्वांटम इंटेंगलमेंट जज करने की कोशिश की गई और इसके लिए चुना गया टार्डिग्रेड को। इन्होंने किया क्या कि जैसे दो क्वांटम बिट्स लिए, क्यूबिट आप इसे कह सकते हो, इनको जोड़ दिया इन्होंने क्वांटम रेडिएशन से और इसके बीच में एक टार्डिग्रेड बिठा दिया। ठीक है, इस टार्डिग्रेड को ये लोग लेकर आए थे डेनमार्क से, उसे उन्होंने सब जीरो टेम्परेचर पे फ्रीज कर दिया था, जमा दिया था, क्योंकि ये सह लेता है और बहुत ज्यादा प्रेशर भी दिया था। उसके बाद उन्होंने एक क्यूबिट में हरकत की तो ऑब्वियसली दूसरे क्यूबिट में हरकत होगी, और उन्होंने इन दोनों क्यूबिट से जोड़ रखा था इस टार्डिग्रेड को, तो इस टार्डिग्रेड में भी हरकत देखने को मिली। मतलब ये देखा गया कि दो क्यूबिट्स जो क्वांटम इंटेंगलमेंट से जुड़े हुए थे उनमें क्यूबिट ने भी खुद को जोड़ लिया, और एक क्वांटम बिट में यानी कि क्यूबिट में जब हरकत हुई तो दूसरे क्यूबिट में तो हरकत होगी ही, जो कि रूल है क्वांटम इंटेंगलमेंट का। सिमिलरली इस टार्डिग्रेड में भी हरकत हुई। तो ये पहला उन्होंने साबित किया कि जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी क्वांटम इंटेंगलमेंट का हिस्सा हो सकते हैं, मतलब कि जुड़वा मूवी सच में बन सकती है। खैर उसको छोड़ते हैं, ये साइंस की बात है। मुझे उम्मीद है कि क्वांटम इंटेंगलमेंट आपने समझा। क्या पता ऐसा इंसानों में भी हो, ठीक है, कि कहीं किसी को कोई थप्पड़ मार रहा हो, यहाँ दर्द हो रहा हो। खैर यहाँ पे मामला मोशन का है। जैसे मोशन दो तरीके का हो सकता है, एक हो सकता है क्लॉकवाइज, एक हो सकता है एंटी क्लॉकवाइज। तो क्वांटम इंटेंगलमेंट में यूजुअली ये होता है कि जो एक क्यूबिट है अगर वो रोटेट कर रहा है क्लॉकवाइज, तो चाहे आप मिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर दूसरा क्यूबिट लेकर जाए, वो एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है। तो अभी तक जो प्रॉपर्टी है, फिजिकल प्रॉपर्टी है, वो इसी प्रकार से देखी गई है। तो यहाँ पे बायोलॉजिकल मैटर को कंबाइन करके क्वांटम इंटेंगलमेंट है उसे साबित करने की कोशिश की गई। ये हेडिंग्स यहाँ पे गलत आ गई हैं, हमारा जो टॉपिक है वो क्वांटम इंटेंगलमेंट का है। चलिए रिविजन करते हैं। Air sports federation of India ministry of youth affairs and sports के तहत काम करता है, ये गलत है। हमने अभी पढ़ा कि ये वर्क करता है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत, तो हमारा ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। फिम्ब्रिस्टाइलिस सुनीली, इसे अंडमान निकोबार आइलैंड से रिपोर्ट किया गया, तो ये भी गलत है बिकॉज इसे वेस्टर्न घाट के रीजन से रिपोर्ट किया गया है। ठीक है, 11,000 मीटर की ऊंचाई पे, तो जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है ये भी गलत निकला। रानी वेलु नकियार हैदर अली के साथ कोलैबोरेट करके इन्होंने ब्रिटिशर्स को हराया, दैट्स ट्रू. पढ़े Bharat campaign hundred day reading campaign है, बाल वाटिका से लेकर ग्रेड एट तक के बच्चों के लिए, दैट्स ट्रू. टार्डिग्रेड ये केवल मरीन और फ्रेश वाटर एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं, ओनली लगा के इसको गलत कर दिया बिकॉज ये हर जगह पाए जाते हैं। तो ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। सेशन की पीडीएफ ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिल जाएगी, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाइएगा वहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड करिएगा और रिविजन करिएगा। चलिए सेशन यहाँ पे समाप्त, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।